हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं उम्मीर आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिए, Railway group d की Answer Key आ चुकी है और आप सभी ने अपनी Answer Key चेक कर ली होगी और आपको पता चल गया होगा कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो आपकी Cut off है वो क्या रह सकती है। जोन वाइज और कैटेगरी वाइज मैं आपको Cut off बताऊंगा, जिससे कि आपके नंबर कितने आ रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि अब आपको पीईटी की तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि 40 नंबर वालों का क्या होगा, सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। देखिए, आप Cut off देखकर अपने आप अनुमान लगा सकते हैं कि जिनके 40 आ रहे हैं क्या उनका हो पाएगा या नहीं हो पाएगा और कितने नंबर बढ़ेंगे आपके। तो देखिए, मैं आपको बता दूं कम से कम तो देखिए जो आपके रो मार्क बन रहे होंगे फिलहाल, और जब रेज लगेगा, जब दोबारा से रिवाइज Answer Key आएगी तो उसमें ये समझिए कि आपके 3 से 5 नंबर बढ़ने की संभावना है पूरी पूरी, यानी कि हर स्टूडेंट के 3 से 5 नंबर तो बढ़ने ही बढ़ने हैं। उसके बाद में जो भी नॉर्मलाइजेशन होगा उसमें अलग से आपके नंबर बढ़ेंगे। तो जिनके अगर 45 नंबर भी बन रहे हैं तो वो कम से कम 50 नंबर तो उनके रो मार्क पर ही हो जाएंगे। उसके बाद में अगर उनको नॉर्मलाइजेशन भी मिलता है तो हो सकता है कि सत्तावन, अट्ठावन, साठ तक वो आसानी से पहुंच सकें और सिलेक्शन तक वो आसानी से जा सकते हैं अगर किस्मत ने साथ दिया तो। तो इतना तो हो सकता है कि 5 नंबर आपके यहाँ बढ़े, नॉर्मलाइजेशन में भी आपके नंबर कुछ बढ़ेंगे वहाँ पर। देखिए, नॉर्मलाइजेशन में बहुत ही कम लड़कों के नंबर कम होते हैं, ज़्यादातर तो बढ़ते ही हैं। तो आपके यही सारे डाउट थे जो आपके क्लियर हो गए होंगे और कुछ डाउट हैं वो आपके क्लियर हो जाएंगे कि आपकी जो Cut off है क्या रह सकती है। तो मैं आपको जोन वाइज Cut off दिखा देता हूं कि किस जोन की क्या Cut off रह सकती है। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए जब Answer Key आई है उसके बाद रियल में पता चला है कि लड़कों के कितने नंबर आ रहे हैं। उससे पहले जिसने भी कहा कि मैं 70 अटैम्प्ट करके आया हूं, मैं 80 अटैम्प्ट करके आया हूं, तो देखिए मैंने पोल भी डाला और कैटेगरी वाइज भी पोल डाला था और मैंने बहुत सारे पोलों को भी एनालाइज किया था। तो ये समझिए कि जो 80% जो छात्र थे, यानी कि 80% छात्र थे वो 55 नंबर से कम रह रहे थे, यानी कि 55 से क्या 50 नंबर से कम रह रहे थे इतने छात्र, यानी कि ये समझिए कि 20% छात्र ही हैं जो 50 प्लस करके आ पा रहे हैं। तो इतना ही है, यानी कि बहुत ज़्यादा छात्र हैं जो 50, देखिए सबसे ज़्यादा जो नंबर बन रहे हैं छात्रों के वो 50 और 60 के बीच में बन रहे हैं सबसे ज़्यादा नंबर, और 60 से ऊपर बहुत कम निकल रहे हैं और 70 से ऊपर उससे भी कम निकल रहे हैं, और 80 प्लस वाले तो बहुत ही कम छात्र हैं। जो 80 प्लस वाले तो वही मिलेंगे जो किसी और की तैयारी पहले से कर रहे होंगे या कहीं जॉब कर रहे होंगे और वो एग्जाम देने चले गए हैं, उन्होंने एग्जाम दे दिया बस शौक में, तो उन्हीं के ही 80 प्लस नंबर बन रहे हैं, बाद बाकी इतने नंबर किसी के नहीं बन रहे हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि किस जोन की Cut off क्या रह सकती है। तो देखिए, सभी जोन का एनालाइज करने के बाद में ये मैंने Cut off किया। देखिए, जो स्टार्टिंग का जो डाटा था, स्टार्टिंग का ये डाटा था कि जैसे दिल्ली जोन है, यहाँ से जो फॉर्म फिलअप हुए थे इतने हुए थे और इतनी पोस्ट थी तेरह हज़ार एक सौ।
तिरपन और कंपटीशन था 144 का। लेकिन जब एग्जाम हुआ उसमें 50 परसेंट छात्र क्या थे, एबसेंट थे। यहाँ पर जो कंपटीशन था इसमें दो का डिवाइड और कर दीजिए, यानी कि ये जो कंपटीशन रह गया केवल 72 का रह गया है, यानी कंपटीशन कितने का रह गया है, 72 का रह गया है। अब आप देख सकते हैं कि पीईटी के लिए तीन गुना छात्र लिए जाएंगे, लगभग जो पीईटी में लिए जाएंगे वो तीन लाख दस हजार के आसपास छात्र लिए जाएंगे, यानी कि इतने छात्र पीईटी के लिए क्वालिफाई होंगे। जो कट ऑफ मैं बता रहा हूँ ये कट ऑफ पीईटी के लिए बता रहा हूँ, ये फाइनल कट ऑफ नहीं है। फाइनल कट ऑफ के लिए आपको चार से छह नंबर और ऐड करने पड़ेंगे, यानी कि इतने नंबर तो बढ़ने ही हैं। क्यों बढ़ने हैं? क्योंकि आपको पता ही है पीईटी में तीन गुने लिए जाएंगे और ज़्यादातर देखिए लगभग ढाई गुने छात्र पीईटी क्वालिफाई कर जाएंगे। परसेंट छात्र ही पीईटी में डिसक्वालीफाई होते हैं, बाद बाकी सब पीईटी को क्वालिफाई कर जाते हैं। तो वहां छात्रों को पास होते हुए भी बाहर जाना पड़ेगा। तो इस हिसाब से ये वहाँ केवल केवल जो मेडिकल के लिए एक लाख तीन हज़ार जो वैकेंसी है इतने ही छात्र फिक्स लिए जाएंगे, तो वहाँ भी मेरिट पाँच छः नंबर बढ़ने की पूरी पूरी संभावना। तो इतने नंबर पीटी के बाद आप और ऐड कर लें, इतने नंबर से ज़्यादा आ रहे हैं तो फिर आपका फाइनली सिलेक्शन हो जाएगा। तो देखिए अब मैं आपको बता, जिस हिसाब से आपके नंबर बन रहे थे उस हिसाब से मैंने जो कट ऑफ का एनालाइज क्या है, ये कट ऑफ क्या है, तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ जोन वाइज। अगर देखिए यहीं बात करेंगे दिल्ली जोन की, तो दिल्ली जोन की जो कट ऑफ रह सकती है, अगर जनरल से आपके पचपन, ओबीसी से चौवन और ईडब्ल्यूएस से चौवन, एससी से पचास और जो एसटी से हैं अड़तालीस नंबर बन रहे हैं, तो ये समझिए कि आप पीटी के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे बड़ी आसानी के साथ में। देखिए इस कट ऑफ में दो नंबर प्लस या माइनस ऊपर नीचे हो सकते हैं, इससे ज़्यादा इससे कट ऑफ में नहीं हो सकते हैं, क्योंकि ये कट ऑफ मैंने बहुत ही बारीकी से बनाई है। इसके बाद में देखिए हम बात करेंगे इलाहाबाद जोन की, तो इलाहाबाद जोन में जो कट ऑफ आपकी रह सकती है जनरल वालों की सत्तावन, ओबीसी पचपन, ईडब्ल्यूएस पचपन और एससी वालों की बावन और एसटी वालों की पचास के आसपास रहेगी। वहीं जयपुर की बात करें तो जयपुर से जनरल छप्पन, ओबीसी पचपन, ईडब्ल्यूएस पचपन। देखिए ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में ज़्यादा फर्क नहीं रहता है। वहीं एससी की फिफ्टी टू और वहीं बात करें एसटी की तो उनचास नंबर के आसपास यहाँ रह सकती है कट ऑफ। यहीं गोरखपुर की बात करें तो यहाँ गोरखपुर की जो कट ऑफ रहेगी ये रहेगी जनरल की छप्पन रहेगी और ओबीसी की चौवन, ईडब्ल्यूएस की चौवन, एससी की पचास और एसटी की आपकी अड़तालीस रहने वाली है। डब्ल्यू आर मुंबई की जो कट ऑफ रहेगी यहाँ जनरल की तिरपन रहेगी, ओबीसी की पचास रहेगी, ईडब्ल्यूएस की पचास रहेगी, एससी की अड़तालीस और एसटी की सैंतालीस कट ऑफ रहेगी। वहीं सीआर मुंबई की बात करूं तो यहाँ जो कट ऑफ जाने वाली है यहाँ पर देखिए जनरल की तिरपन, ओबीसी की पचास और ईडब्ल्यूएस की पचास और एससी की अड़तालीस और एसटी की सैंतालीस यहाँ की कट ऑफ रह सकती है। इसके बाद में मैं बता दूं आपको जबलपुर की, तो जबलपुर की जो कट ऑफ रहने वाली है वो कितनी रह सकती है, तो देखिए जबलपुर की जो जनरल की रहेगी चौवन और ओबीसी की बावन, ईडब्ल्यूएस की बावन और यहाँ एससी की रहेगी पचास, एसटी की रहेगी फोर्टी नाइन।
वहीं बात करें एस ई आर कोलकाता तो जनरल पचपन, ओबीसी चौवन, ईडब्ल्यूएस चौवन, एस सी इक्यावन और एस टी आपकी 48 रहने वाली है। यहीं ई आर कोलकाता की बात करें तो जनरल की आपकी छप्पन रहेगी, ओबीसी की पचपन, ईडब्ल्यूएस की पचपन, एससी की बावन और एसटी की उनचास कट ऑफ रहने वाली है। बिलासपुर की बात करें तो बिलासपुर की अट्ठावन रहेगी आपकी जनरल की, ओबीसी की रहेगी छप्पन, ईडब्ल्यूएस की छप्पन रहेगी और एससी की चौवन और एसटी की तिरपन कट ऑफ रहने की पूरी पूरी संभावना है। वहीं हुबली की बात करें तो हुबली की कट ऑफ क्या रह सकती है, हुबली की कट ऑफ मैं आपको बता दूं तो देखिए हुबली की जो कट ऑफ रहेगी यहाँ कंपटीशन बहुत कम है, तो जो जनरल की जो कट ऑफ रहेगी यहाँ 53 के आसपास रह सकती है। वहीं ओबीसी की 50 और ईडब्ल्यूएस की भी 50 कट ऑफ रहेगी। यहाँ एससी की जो कट ऑफ रहेगी 47 रहेगी और यहाँ एसटी की जो कट ऑफ रहने वाली है 45 के आसपास रहने वाली है। इसके बाद मैं आपको बता दूं गुवाहाटी जोन की, तो जो गुवाहाटी जोन की कट ऑफ रहेगी यहाँ पर देखिए जनरल की जो कट ऑफ रहने वाली है 56, ओबीसी 54 और तिरपन नंबर रहेगी आपकी ईडब्ल्यूएस की, एससी की बावन, एसटी की 50 कट ऑफ रहेगी। यहीं हाजीपुर की बात करें तो सत्तावन जनरल की, पचपन ओबीसी की और पचपन ईडब्ल्यूएस की और एससी की तिरपन और एसटी की आपकी उनचास कट ऑफ रहने वाली है। वहीं भुवनेश्वर की बात करें तो भुवनेश्वर की जो कट ऑफ रहेगी आपकी जनरल की चौवन कट ऑफ रहने वाली है, ओबीसी की तिरपन और ईडब्ल्यूएस की आपकी बावन, एससी की पचास और एसटी की आपकी अड़तालीस कट ऑफ यहाँ पर रहने वाली है। इसके बाद मैं आपको बता दूं चेन्नई की सबसे सेफ जोन चेन्नई ही है। यहाँ की जो कट ऑफ रहने वाली है वो जनरल की 50 रहेगी, ओबीसी की 48, ईडब्ल्यूएस की आपकी 48 रहेगी और एससी की आपकी 45 और एसटी की आपकी 42 कट ऑफ यहाँ रहने वाली है। सबसे कम इस जोन की कट ऑफ ही रहने वाली है। अगर चेन्नई से जिसने भी फॉर्म भरा है और उसके 40-45 नंबर बने हैं तो उसका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। वहीं सिकंदराबाद जोन की बात करूं, ये सेकंड सेफ जोन है, यहाँ की कट ऑफ कम रहने वाली है। तो देखिए यहाँ जनरल की बात करें तो बावन, ओबीसी की 50, ईडब्ल्यूएस की 50, एससी की सैंतालीस और एसटी की 45 यानी कि 45 का टॉप रहने वाली है। तो देखिए ये जो कट ऑफ है मैंने आपको जोन वाइज बता दी है कि किस जोन में कितनी कट ऑफ जा सकती है। अगर इतने नंबर आपके बन रहे हैं तो आप पीटी की तैयारी में लग जाइए। तो देखिए इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है, मैंने देखिए कुछ लेट कट ऑफ बनाई, कुछ तो मेरे को समय नहीं मिला था और फिर मैंने पूरा एनालाइज भी किया है कि और पोल भी चेक किए हैं कि क्या कट ऑफ वास्तव में रह सकती है। अगर मैं जल्दबाजी में कट ऑफ बनाता तो थोड़ी इधर उधर हो सकती थी, लेकिन मैंने ये खूब सोच समझने के बाद में ही कट ऑफ बनाई है कि जिस हिसाब से नंबर आ रहे हैं कि आपकी इतने पर कट ऑफ लग जानी चाहिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और जो मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।